Name is Hemant और आज मैं आपको पढ़ाऊंगा RRB NTPC जो 2016 में हुआ था, उसमें जो number series के क्वेश्चन आए थे वो सारे शिफ्ट के number series और लेटर सीरीज़ के क्वेश्चन कराऊंगा। और इससे पहले मैं number series का बेसिक बता चुका हूँ। इससे पहली वीडियोस में आप देखेंगे reasoning की प्लेलिस्ट में जाके, वहाँ मैंने number series में बताया है कैसे आपको क्या फॉलो करना है, ट्रिक क्या है और कैसे आपको लॉजिक ढूंढना है, ये सारी चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसे देखिए, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप पहले उसे देखिए तो आपको लॉजिक ढूंढना ज़्यादा ईजी हो जाएगा। तो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, इस श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। तो यहाँ पे हमें देखना पड़ता है, गैप देखना पड़ता है, लॉजिक ढूंढना पड़ता है। तो आप देखेंगे पहला 100 है, फिर उसके बाद 115 है, फिर यहाँ पे आपको बताना है, फिर 150 है, फिर 170 है और नेक्स्ट 185 है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो गैप है वो 15 का है, तो यहाँ पे हम बता नहीं सकते क्या आएगा। यहाँ पे गैप देखेंगे वो जो है 20 का है और यहाँ पे गैप देखेंगे कितने का है, 15। तो यहाँ से हमें कुछ दिख रहा है कि एक अल्टरनेट गैप चल रहा है, यानी कि पहले 15 फिर 20। तो यहाँ पे 15 आया तो अब कौन सा गैप आना चाहिए, 20 का। तो 20 का गैप यहाँ पे जोड़ेंगे, 20 जोड़ेंगे प्लस 20, तो आपका कितना हो जाएगा यहाँ पे 135। और यहाँ से फिर 15 का गैप आएगा, यहाँ पे देखेंगे प्लस 15 हो रहा है, तो आपको यहाँ से दिख गया होगा कि 15 20 15 का गैप चल रहा है। तो यहाँ पे जो आपका आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, 135। तो ये आपका 135 आंसर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट है आपको निम्नलिखित श्रृंखला में अगली संख्या क्या आएगी। तो यहाँ पे आप देखेंगे, आपको मैंने बताया है कि स्क्वायर, क्यूब, ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए और इनसे ये लॉजिक पहले आते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे, यहाँ पे आप देखेंगे अल्टरनेट में अल्टरनेट लॉजिक है। यहाँ पे आप देखेंगे इसको 3 से मल्टीप्लाई किया, प्लस इंटू थ्री किया, 9 आया, 9 को 3 से मल्टीप्लाई किया 27 आया, 27 को 3 से मल्टीप्लाई किया 81 आया। अब यहाँ पे आप देखेंगे 4 से मल्टीप्लाई किया 16, 16 को 4 से मल्टीप्लाई किया 64 और 64 को 4 से मल्टीप्लाई करके अगला आंसर आएगा। तो अगला यहाँ पे क्या आएगा, चौंसठ इंटू चार दो सौ छप्पन होगा, ठीक है, जो कि आपका बी ऑप्शन है। नेक्स्ट करते हैं। तो नेक्स्ट में देखिए आपको स्क्वायर पता है, तो आप देखें कि यहाँ पे स्क्वायर आ रहा है। तो अगर आपको कोई लॉजिक नहीं आता, आप दो ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं, 288 और 356, क्योंकि ये किसी के स्क्वायर नहीं होता और यहाँ पे जो संख्या आ रही है वो सारी स्क्वायर में आ रही है। तो आप देखेंगे ये कैसे संख्या है, जो पहला जो है 6 का स्क्वायर है, नेक्स्ट जो है 10 का स्क्वायर है और फिर आपका 14 का स्क्वायर है। तो ये आपका कैसे आया, 10 का स्क्वायर कैसे आया, आपने देखा पहली संख्या 6 का है तो 6 में आपने क्या जोड़ा, 4 जोड़ा और उसका स्क्वायर कर दिया। फिर आपने यहाँ पे 10 का स्क्वायर था तो 10 पे आपने 4 जोड़ा और इसका स्क्वायर कर दिया 14। अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, 14 में 4 जोड़ेंगे और इसका स्क्वायर कर देंगे तो ये आपका कितना आएगा 18, और 18 का स्क्वायर आपका कितना होता है 324। तो आपका आंसर 324 हो जाएगा, सी ऑप्शन, ठीक है। तो आपको लॉजिक समझ में आ रहा होगा कैसे हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
यहाँ पे आप देखेंगे इसमें बताना है निम्न में निम्न में से कौन श्रेणी के अंतर्गत नहीं है। तो आप देखेंगे आपको ध्यान में आ रहा होगा कि ये जो संख्याएं दिख रही होंगी आपको क्यूब दिख रही होंगी। तो ये जो पहला है ये दो का क्यूब है, ठीक है, ये आपका तीन का क्यूब है, ये कोई क्यूब नहीं है, ये पाँच का क्यूब है और ये आपका किसका है, सात का क्यूब है। तो आपने देखा तो यहाँ पे कौन सी संख्या नहीं होनी चाहिए, पचास नहीं होनी। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे प्राइम नंबर का क्यूब चल रहा है, तो ये पचास तो क्यूब है नहीं, तो आपका जो श्रेणी के अंतर्गत नहीं आएगा वो पचास नहीं आएगा, बी ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट में आप देखेंगे गैप देखेंगे, आप गैप कैसे देखना है, यहाँ पे आपको गैप देखना है, आपका अल्टरनेट गैप चल रहा है। अगर आप बयासी माइनस सेवेंटी सिक्स करना है, बयासी से सेवेंटी सिक्स माइनस करते हैं, माइनस छः का गैप आ रहा है, यहाँ से आप जाते हैं माइनस छः का गैप आ रहा है, तो अब जो नेक्स्ट संख्या आएगी वो भी माइनस छः आएगी, तो माइनस छः करेंगे तो आपका कितना आएगा सिक्सटी फोर। यहाँ आप देंगे सत्तर से चौंसठ माइनस छः और चौंसठ से अट्ठावन जा रहा है माइनस छः जा रहा है, ठीक है। तो आपके जो आंसर हो जाएगा यहाँ पे चौंसठ हो जाएगा, जो आपका सी ऑप्शन है। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट में आप देखेंगे यहाँ पे क्या आएगा, तो यहाँ पे आपको संख्या देख के लग रहा होगा ये स्क्वायर या क्यूब है, ठीक है। तो ये आपका पहला एक का क्यूब है और ये आपका एक का स्क्वायर है, ये आपका दो का क्यूब है, दो का स्क्वायर, तीन का क्यूब, तीन का स्क्वायर, अब क्या आएगा चार का क्यूब आएगा और चार का स्क्वायर ये है। तो आपको समझ में आ गया, लॉजिक पता चल गया। तो चार का क्यूब कितना होगा सिक्सटी फोर, आपका आंसर क्या हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इजी क्वेश्चन है। अब यहाँ पे आपको देखना है गैप देखिए, अगर आप यहाँ से गैप देखते हैं तो ये गैप कितना आ रहा है, आप देखें पाँच में से दो तीन, छः में से चार दो सात, एक सौ तेईस का गैप आ रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे गैप कितना आ रहा है वन ट्वेंटी थ्री, यहाँ भी आपका वन ट्वेंटी थ्री आ रहा है और यहाँ भी सेम गैप आ रहा है वन ट्वेंटी थ्री, और नेक्स्ट जो आएगा आपका वन ट्वेंटी थ्री का गैप आएगा। तो माइनस करेंगे तीन में से तीन जीरो, सात में से दो पाँच और दो में से एक वन फिफ्टी, तो इसका आंसर वन फिफ्टी हो जाएगा सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इजी क्वेश्चन आए हैं। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे आप देखेंगे पहले पाँच है चौदह इकचालीस, तो अब लॉजिक ढूंढेंगे। अगर आप पाँच को तीन से मल्टीप्लाई करते हैं और माइनस वन करते हैं तो आपको क्या मिल रही है, नेक्स्ट संख्या मिल रही है चौदह मिल रहा है, यानी कि पंद्रह माइनस एक करेंगे चौदह मिल रहा है। अब आप चौदह को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे फिर एक करेंगे, यानी कि चौदह तीन बयालीस माइनस एक कितना आ रहा है आपका इकचालीस आ रहा है। तो आपको अब क्या करना है, इकचालीस को भी आपको तीन से मल्टीप्लाई करना और माइनस वन करना है, तो ये आपका कितना आ जाएगा तीन एकम तीन, चार तीन बारह, एक सौ तेईस माइनस वन कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी टू। तो आपको लॉजिक पता चल गया क्या है इस पर, ये देखा होगा तीन से मल्टीप्लाई करना है, अगली संख्या को लाने के लिए माइनस वन करना है एक सौ बाईस, तो आपका आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा। एक सौ बाईस को आप तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तीन सौ छियासठ माइनस वन तीन सौ पैंसठ आएगा। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट में आपको बताना है कि नेक्स्ट पर क्या होगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक को अगर हम दो से मल्टीप्लाई करें तो दो आ रहा है, फिर तीन से, यानी कि मैंने आपसे क्या कहा, वन को आपने किया टू से मल्टीप्लाई किया, आपके पास क्या आया, टू आया। फिर आपको टू से टू को आपने जो नेक्स्ट संख्या है इसको आपने तीन से मल्टीप्लाई किया, आपको क्या आया, छः। फिर छः को आपने दो से मल्टीप्लाई किया, आपके पास बारह आया। अब आपको लॉजिक समझ में आ रहा होगा। और बारह को आपने तीन से मल्टीप्लाई किया तो छत्तीस आया। तो आपने देखा कि यहाँ पे पहले दो से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, फिर तीन से कर रहे हैं, फिर दो से, फिर तीन से, यानी कि एक बार दो से पहली बार, फिर तीन से, फिर दो से, तीन से। तो अब छत्तीस को आपको तीन से दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बहत्तर, और नेक्स्ट जो टर्म आएगा वो बहत्तर को तीन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जो कि आपका कितना आएगा दो सौ सोलह। तो आंसर आपका दो सौ सोलह हो गया, ठीक है, डी ऑप्शन। तो आपको समझ में आ रहा होगा कैसे लॉजिक इसमें लग रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट number series का जो क्वेश्चन है खत्म हो गए। अब जो है आपका लेटर सीरीज है या अल्फ़ाबेटिक सीरीज है, तो ये वीडियो भी मैं इसकी बना चुका हूँ। उसमें मैंने आपको क्या बताया, जैसे आपको नंबरिंग होती है कि एक ए कौन से नंबर पे आता है, जेड ओ कौन से नंबर पे आता है, जैसे ए के तो आपको पता ही होगा, जे दस, पंद्रह, क्यू जो आता है सत्रह। तो ये नंबरिंग आपको याद होनी चाहिए। तो ये याद कैसे करना है इसकी मैंने ट्रिक बताई है, मैं मैंने इससे प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं reasoning की, वहाँ मैं बता चुका हूँ। अगर आपको ये याद होगा तो आप इनको ईजिली और कुछ ही सेकेंड में सॉल्व करेंगे। तो आप शुरू करते हैं। ये आपको पता है, ठीक है, कौन से नंबर पे होता है, ग्यारहवें नंबर पे होता है, ये तेरहवें नंबर पे होता है। तो नेक्स्ट आपका पंद्रहवें नंबर पे। तो अब आपने देखा कि इनके बीच क्या लॉजिक आ रहा है, तो ये प्लस दो हो रहा है, ठीक है, प्लस दो आ रहा है। तो यहाँ पे आप पंद्रह पे प्लस दो करेंगे तो आपके पास जो यहाँ पे संख्या आएगी वो आपकी क्या आएगी, प्लस दो सत्रह। तो सत्रह किसका होता है, सत्रह आपका क्यू का होता है। तो आपको समझ में आ गया कि पहला जो टर्म आएगा वो क्या आएगा, आपका क्यू आएगा। उसके बाद आप देखें नेक्स्ट डी आपका चार होता है, चार में आपने प्लस दो किया छः आया, छः में प्लस दो किया आपका आठ आया एच, तो आठ में प्लस दो करेंगे तो आपका कितना आएगा, दस आएगा। और दस किसका होता है, जे का होता है। तो यहाँ पर आप नेक्स्ट जो आएगा आपका जे आएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट संख्या आप देखें, अगर वैसे तो ऑप्शन क्लियर हो गए कि आपका सी ऑप्शन होगा क्योंकि आपके दो आगे, आपको आगे देखने की जरूरत नहीं। फिर भी आप देखिए डी में आपका चार होता है, प्लस दो छः, और छः से आपका प्लस दो आठ, यहाँ भी आपका नेक्स्ट जे आएगा, ठीक है। तो क्यू जे जे इसका आंसर होगा, ये ऑप्शन आपका सी होगा। समझ में आ गया आपको इनकी अल्फ़ाबेट की जो लेटर है इनके नंबरिंग याद होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इससे आपका क्वेश्चन बहुत जल्दी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे बी, यहाँ भी हम देखेंगे बी आपका कितना होता है, दो होता है, तो दो और ई कितना होता है, पांचवें नंबर पे होता है। तो यहाँ पे आपने देखा दो से पाँच जाने में आपका कितना ऐड हुआ, प्लस तीन ऐड हुआ। तो अब यहाँ भी प्लस तीन ऐड होगा तो पाँच प्लस तीन आठ होता है, और आठवें नंबर पे कौन सा लेटर होता है, आप कहेंगे एच होता है, ठीक है। तो पहला जो आ गया एच आ गया। उसके बाद आप देखेंगे सी से आपका एफ गया, प्लस तीन हुआ, छः हुआ, ठीक है। छः से प्लस तीन होगा तो नौ आएगा, तो यानी कि प्लस तीन नौ किसका होता है, नौवें नंबर पे आपका कौन सा अल्फ़ाबेट होता है, आई होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट करेंगे बी से आपका पाँच गया, प्लस तीन हुआ, और पाँच से आपका कितना आएगा, प्लस तीन, प्लस तीन कौन सा होता है, प्लस तीन पाँच तीन आठ होता है और आठ पे आपका एच होता है, ठीक है। तो मैंने इससे पहली वीडियो में बताया जैसे एच का आठ होता है तो एच को कैसे याद करना है, मैंने बताया था कि आप ऐसे करेंगे तो आपको यहाँ से दिख जाएगा कि एच की जो संख्या होती है वो आठ होती है। तो ऐसे ही आपको याद करना है, वो मैं बता चुका हूँ। तो आप देखेंगे एच आई एच आ गया, तो आप ऑप्शन देखेंगे कि एक ही ऑप्शन है जिसमें एच आई एच है, आगे आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे आंसर क्लिक कर सकते हैं। नहीं तो आप फिर भी देखेंगे आपको वही गैप नज़र आ रहा है, ए पे आप डी करेंगे प्लस तीन हो रहा है, प्लस तीन डी पे सात आएगा, जी आएगा, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे इन क्वेश्चनों को हम टैकल करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट में आप देखेंगे, ठीक है, ये है आपका, यहाँ से ए से आपका डी गया, ए से डी गया तो आपने देखा कि वन ये चार होता है तो प्लस तीन है हुआ, ठीक है। और डी से आपका सेवन जी पे गया, जी किसका होता है, सात का होता है, यहाँ भी प्लस तीन गया, तो अब यहाँ भी नेक्स्ट जो जाएगा प्लस तीन जाएगा और सात प्लस तीन कितना होता है, दस, दस किसका होता है आपका, जे का होता है, ठीक है। तो जे आ गया पहला, आपको समझ में आ गया। उसके बाद आप देखेंगे सी से एफ गया प्लस तीन हुआ और एफ से आई गया प्लस तीन हुआ, नौ हुआ और नौ से प्लस तीन बारह होगा, तो बारह किसका होता है, एल का होता है। आपने देखा जे के बाद एल आ रहा है तो आप सीधे डी ऑप्शन को क्लिक करेंगे और डी इसका आंसर होगा। आगे भी प्लस तीन प्लस तीन ऐड हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट में आप देखिए डी ए बी सी है, तो आप देखेंगे ये डी किसका होता है, डी जो होता है इसका नंबर जो होता है चार होता है, चार पे होता है, यहाँ पे आपका आठ है तो प्लस चार ऐड हुआ है, तो अब फिर से प्लस चार होगा, प्लस चार होगा तो आपका कितना आएगा बारह, और बारह किसका होता है, एल का होता है। आप आगे देखेंगे कि ये सही है नहीं है, तो बारह में प्लस चार करेंगे तो आपका पी आएगा, बारह चार सोलह होता है, सोलह सोलह नंबर पे जो लेटर होता है वो आपका कौन सा होता है, पी होता है। फिर यहाँ से पी पे चार करेंगे तो बीस आएगा और बीसवें नंबर पे जो आपका आता है अल्फ़ाबेट वो आपका टी होता है, ठीक है। तो प्लस चार प्लस चार हो रहा है, लॉजिक आपको समझ में आ गया। तो पहला आपका एल आएगा, एल देखते ही आप इसे आंसर क्लिक कर सकते हैं क्योंकि और कोई ऑप्शन में पहला एल नहीं है। फिर भी आपको चेक करना है, आप ए से करेंगे तो यहाँ पाँच आ रहा है प्लस फोर, ठीक है, नेक्स्ट भी प्लस फोर होगा तो plus four five plus four कितना होगा, नाइन, नाइन जो होगा आई आएगा। तो यहाँ से आपको समझ में आ गया जो आपका आंसर है बी है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो यहीं पर समाप्त होता है, यही क्वेश्चन, इतने ही क्वेश्चन थे। तो आपने देखा होगा कितने ईजिली अगर हमें लेटर सीरीज में इनकी पोजीशन मालूम है तो हम कितनी जल्दी कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर करें जिससे जो भी तैयारी कर रहे हैं उनके पास ये पहुंच सके और मुझे भी अपनी मेहनत का फल मिल सके मिल सके। तो आप इसे शेयर करिए और thank you so much. Subscribe करिए। आगे ऐसी मैं एनटीपीसी से जो भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए थे वो फिर ला सकूँगा और जो भी आपका आया था। तो यहीं पर इस वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you so much.